हाँ तो भाई आगा हम फिर से बहुती कमाल का फोट इडिटिंग लेके तो आज हम आप लोग को कुछ इस तरह से फोट इडिटिंग बताने वाली है जो कि आप लोग देख सकते हो या पर कितना खुबसूरत फोटो अमारा लग रहा है उसके बाद भी मतलब पहले देख सकते करने को मिलेगी अगर आप लोग इसी डिट को सीखना चाहते तो प्लीज वीडियो कॉम्प्लीट देखना और मैं बता दो अगर वीडियो पसंदा उसके बाद वीडियो को लाइक और चाल को सब्क्राइब करना ना भूलते चलिए जहां देरने करते हुए वीडियो को स्ट को हम इडिट करेंगे ठीक है यह फोटो को लिरीटि करेंगे यह बैकगराउंड पर ठीक है और यहां देख सकते हैं काफी खुब सू etcetera लग रहा है यहां पर और खुशुरह था ही बैग्रांड उसके बाद क्या करना है आप लोग को मैं बता दूए यहां पर एड़ फोटो का अप्शन मिल जाएगा तो एड़ फोटो वाले अप्शन पर जाके और यहां से जो फोटो को एड़ीट करने हो आपको वह फोटो को सि सिंप्ली यद्द कर देते हैं और एड़ आट करने के बाद थोड़ा जूम करेंगे और जूम करने बाद कि क्या करेंगे नीचे निक्तång करेंगे इसलिए ताक्ए हम को आर पार देखे जानी बैकलान्ट उस पार भी देखन तो तो जिसको हम इस तरह से अर्जेस्ट करेंगे ठीक है वाइज तो यहाँ पर अगर दिखेगा ना तो अर्जेस्ट हमाचे से कर पाएंगा उसके बाद उपाज़िट्य को 100 कर देंगे और उपर इरेज का और आप जक्लीक करने के बाद आप लोग को बैकगराउन और इस तरह क कटेगा तो यहां पर देख सकते हो कुछ इस तरह से background को काटना है और मतलब यह मैं उपर-उपर कर रहा हूं उसके बाद सब्सक्राइब करना है ज्यादा जल्दी वाजी नहीं कर रहा हैं मतलब देख सकते हो यहां पर जल्दी वाजी नहीं करना आधम आपको जितना अराम से करेंगे और अच्छा कटा रहेगा बैक्राओंड ना उतना बेटर लाएगा दिखने में उतना रियल रियल वाला फोटो में ठीक बाई तो चलिए हम तुरह जले लिए में कर लेते हैं आप लोग ध्यान से देखते रहे वीडियो को कि अच्छा पाइब आप कि अच्छा पाइब किन a किमें तो फाइनली यहां पर देख सकते हो हमने मतलब कितना आच्छा पैक्राओंड कर दिया ठीक है तो ड़िए हों गया उसके बाद सिंप्ली सकूंड गाइगले टीका है और करने के बएद क्या का टितना आचा पट्राइब बीन यह जाना है वह अपिर अप HC याँ पर जाये खिए अब क्या करेंगी हम मतलब उसका करेंगे तो यह लग ऑली उठालेंगे तीकर अज обяз गरांट का कपड़ा को मतलब जाब देंगे तो पूरे कपड़ा को ठक देंगा धकने के बाद यहाँ बैप bakın और सब्सक्राइब करने के बाद आपको मिल जागा इन वोट का यूंप कर देना और अपने पूरे प्रे मतलब इस तरह से तरह से और जूम करने जूम करके भीग करेंगे मतलब एक दम बारी के बारी के से जैसे की बैगाउंड कट किया था वैसे जूम करके ठीक है तो यहां पर हम इसको भी थोरा जल्दी में कर लेता है आप लोग ध्यान से देखते रहे क्योंकि ज्यादा लंब वीडियो नहीं हो इसलिए हमें जल्दी अलीमक करना पड़ता है तो यहां पर कपड़ा का भी कलरी चेंज हो चुका है मतलब बैक्ग्राउंड से मिलता जलता का भी मैच हो रहा ठीक है उसके बाद सिंप्लिस को डन कर देंगे फिर से आपको डन करना है और यहां पर देख सेकते हो कपड़ा कलर और ब है तो यहां पर क्या करेंगे हम चस्मा कलर भी करेंगे तो फिर से आपको एड़ फोटो में जाना है और एड़ फोटो में जाने के बाद यहां पर फिर से बैक्राउंड का अप्शन है तो इस पर क्लिक करना है तो इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आप लोगको कलर वाले आप्षन पे क्लिक कर देना है और प्रसे से मौझे जो की बैक्राण्ड है और जो कपड़ा के क्लड हो चुका है उसको वही कलर लेंगे उसके बाद सिंप्ली एट कर देंगे एट करने के बाद यहाँ पर क्या करेंगे कुछ यहाँ पर हाटनेस को 89 या फिन 19 तक रख सकते हैं और साइज को छोटा करने के बाद यहां से आप लोग को एकदम अच्छे तरह से करना होगा क्यूंकि यहाँ पर ज्यादा जूम नहीं होने वाला ठीक है तो आप लोग को ऐसे ही करना होगा एक दम आराम आराम से तो चलिए हम इसको भी तो यहां पर फोटो मार अब तक कितना सांदार लग रहा है ठीक है तो उसके बाद क्या करना आप को नं करने के बाद करने के बाद देख सकते कवसे सहथ्ने से अच्छीं कारें कर दी एक दम के यहां पर टूल्स वाले अपिर टूल संस ECK करना वसका लगाए और घ्लीक कर नहरेकर और अगर बैटम रहाएं सबने पर ना पर सिंपलिक न रहें और देख सकते हो फोटो हमार डीट हो चुका है उसके बाद से करेंगे और सेप करने के बाद क्या करेंगे एक शोटा सा काम कढए इस पोटो में जो सीप्स अप्लिकेशन है तो गेल्टि में जाएंगे जो फोटो को सेव तो प्लिक करने आप लोग को और यहां से लेक्तिव वाले अप्सटन पर क्लिक करेंगे ठीक है और फोटो इस तरह से जूम करेंगे जो हमारा फेस का एडिया होगा जहां पर डार्क चाल लागा उसको हाथ को गिशते हुए कुछ इस तरह से लाना है और यहां पर रखेंगे उसके बताइच को च्छोटा कर देंगे ठीक है को कुछ इस caz को कुछ इस तरह से चोटा कर देंगे और इसको राइट कर हाथ को मतलब राइट घिषते हुए इसको बरेटनिस को बटालें वहां पर ठीक है उसके बाद फिर से आपको नीचे प्लस का इकन दिख रहा होगा तो उसके बाद फिर से आपको वही एक मिलेगा तो जहाँ जा पर आपको डार्क वाला एरिया लेगा नहीं वहाँ वहाँ पर ब्रैटनेस को बहा दीज़ेगा ठीक है तो फिर से आप मतलब यहीं करना है मतलब आप जितना वार कर सकते हो कोई द तो रजा स्मूथ भी हो जाएगा ठीक है तो यहां पर हम इसको भी भरा देते हैं उसके बढ़न कर लिए और देख सकते यहां पर आफ्टर तो यहां पर कितना अच्छा फेस स्मूथ और फेस वाइट हुआ है ठीक है उसके बाद फाइनली हमारा फोरेडिट कंपलीट हो चु बता दूंगा तो कुछ इस तरह का फोरेडिट करने के लिए एक दम यहीं पोर्चेस था जो कि मैंने आपको लोग को असान तरीका से बता तो अगर आप लोग वीडियो को अच्छा से देख ले या फिर अच्छा है समझ ले तो ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला इस तर झाल झाल